नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल Astro Sach पर। दोस्तों, अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल Astro Sach को अभी सब्सक्राइब कर लें। जय श्री राम, हर हर महादेव, जय माता लक्ष्मी जी। प्रिय दर्शक साथियों, यदि आपके घर की भी महिला सुबह उठकर जल्दी खाना बनाती है तो आपको यह वीडियो जरूर देखनी चाहिए। एक बहुत ही खास और महत्वपूर्ण बात बताई गई है। स्त्रियों के सुबह जल्दी खाना बनाने के संबंध में एक बहुत बड़ी बात कही है, जिसे जानना आपके लिए अति आवश्यक है। प्रिय दर्शक बंधुओं व माताओं बहनों, स्त्री घर की लक्ष्मी मानी जाती है। शास्त्रों के अनुसार स्त्री को धन का भी दूसरा रूप माना जाता है, क्योंकि जिस घर की महिला सदैव प्रसन्न रहती है उसे घर में मां लक्ष्मी का वास बंद हो। एक छोटी सी कहानी के माध्यम से बताया है, जिसे जानना आपके लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है कि जिस घर की महिला सुबह जल्दी खाना बनाती है और यह पांच महत्वपूर्ण काम रोज करती है तो उस घर में क्यों स्वयं लक्ष्मी जी वास करती है। कहानी को शुरू करते हुए कहती है कि किसी नगर में एक अव्वल दर्जे का आलसी रहता था। वह इतना आलसी था कि खटिया पर जिस करवट लेता उसी करवट लेता रह जाता। बदलने में भी उसे परेशानी नजर आती थी। पत्नी बेचारी जब किसी काम के लिए कहती तभी वह करवट बदलता और पत्नी की तरफ पीठ फेरकर पड़ा रहता। उसकी आदतों को देखते हुए पत्नी को विश्वास हो गया कि वह कभी कुछ न करेगा। एक दिन पत्नी ने बड़े प्रेम से उसे समझाया, बोली, मैं जानती हूं कि तुम्हें घटिया से उठने में कष्ट होता है, किंतु इस तरह एक ही करवट लेते रहने से भी आदमी नाकारा हो जाता है। बाहर नहीं जाना चाहते हो तो खटिया पर बैठे बैठे ही कुछ करते रहो। आलसी सोचने लगा, ऐसा कौन सा काम है जिससे खटिया पर बैठे बैठे ही किया जा सकता है। कुछ देर बाद उसकी समझ में बात आई। खुश होकर वह पत्नी से बोला, पड़ी सुनती हूं, मैंने बैठे बिठाए काम ढूंढ लिया है, अब तुम्हें चिंता करने की जरूरत नहीं। पत्नी प्रसन्न हुई, अब कुछ तो घर का काम होगा। उसने सब्जी की टोकरी में चाकू रखा और उसके आगे रखती हुई बोली, अब बैठे बैठे सब्जी काट डालो। किंतु आलसी ने उस ओर ध्यान न दिया। थोड़ी देर बाद पत्नी जब सब्जी लेने पहुंची तो पाया कि पतिदेव खटिया पर बैठे हुए मक्खियां गई रही हैं। एक दो तीन चार पत्नी ने देखा उनके बिस्तर पर सात मक्खियां मरी पड़ी हैं। पत्नी को देखते ही उछाल कर बोला, देखा मेरा कमान कितनी फुर्ती से सात को मौत के घाट उतार दिया है। अब देखना है कि पूरे दिन में कितनी मार सकता हूं। आलसी महाराज को अब यही धुन सवार हो गई। उसे जहां मक्खी देखती वहीं फट से हाथ मार देता। कई बार तो अपनी ही गर्दन पर इतनी जोर से हाथ जमाया कि उसकी गर्दन टेढ़ी हो गई। कई बार पत्नी की नाक तोड़ दी। मक्खी मारने के चक्कर में उसने घर के भांडे बर्तन तोड़ डाले।
उसने प्रतिज्ञा कर ली कि कम से कम हजार मक्खियां मारकर ही दम लेगा। जल्दी ही वह दिन भी आ गया जब उसकी प्रतिज्ञा पूरी हुई। उस दिन आलसी ने सारे शहर का चक्कर लगाया। कंधे पर बांस का एक मजबूत डंडा रख वह खुशी से उछलता कूदता अपनी बहादुरी का बखान करता जा रहा था और सोच रहा था कि आज हजारों को मौत के घाट उतार आया हूं। यह सुनकर लोग भयभीत हो गए। सारे शहर में हवा की तरह बात फैल गई कि उसने हजारों को मौत के घाट उतार दिया है। लोगों ने उसका नाम हजार माही रख दिया। अब आलसी महोदय जिस सड़क या गली कूचे से गुजरते वहीं लोगों की भीड़ उमड़ पड़ती। उस बहादुर को देखना चाहिए जिसने हजारों को मौत के घाट उतारा है। धीरे धीरे हजार मार ही सारे राज्य में प्रसिद्ध हो गया। कुछ दिनों बाद उस राज्य पर एक दूसरे राजा ने अचानक हमला बोल दिया। राजा के पास उस समय कोई अच्छा सेनापति नहीं था। उसने दूतों को आदेश दिया कि वे तुरंत सारे राज्य में घूम कर देखें और जहां भी उन्हें सेनापति के योग्य कोई युवक दिखाई दे उसे फौरन हमारे दरबार में हाजिर करें। आदेश पाते ही दूत जहां तहां शहरों में घूमने लगे। उन्हीं दिनों हजार मारी का नाम सर्वत्र गूंज रहा था। दूतों ने जब सुना तो वे उसके घर जा पहुंचे। राजा के दूतों को अपने घर पर आया देख हजार मारे भय से कांपने लगा। वह घर के अंदर एक अंधेरे कोने में दुबक कर बैठ गया। पत्नी से बातचीत होने पर मालूम हुआ कि राजा हजार मारी जैसे बहादुर को अपना सेनापति बनाना चाहते हैं, इसलिए तुम उसे जल्दी हमारे साथ भेज दो। पत्नी को लगा जैसे वह कोई सपना देख रही है। अपने पति की असलियत को वह जानती थी, सोचने लगी, काश ऐसा हो सकता। किसी तरह राजा के दूत हजार मारी को अपने साथ लेकर राजा के दरबार में पहुंचे। उस लंबे तगड़े नौजवान को जब राजा ने अपने सामने खड़ा पाया तो मन ही मन प्रसन्न हुआ और पूछा, तुम्हारा ही नाम हजार मारी है? आलसी बोला, जी हुजूर, मुझे ही हजार मारी कहते हैं। राजा बोला, तुम्हारी बहादुरी के चर्चे हमने सुने हैं। हम चाहते हैं कि शत्रु के साथ हो रहे युद्ध में तुम हमारी सेना का संचालन करो। कांपते हुए हजार मारी ने राजा की आज्ञा को स्वीकार किया और इस बात की सूचना देने के लिए घोड़े पर सवार हो पत्नी के पास पहुंचा। सुनकर पत्नी की खुशी का ठिकाना न रहा। उसने सोचा, हजार मारी सेना तो बन गया, पर शत्रु की सेना का मुकाबला वह कैसे करेगा? कहीं यह डरपोक आदमी युद्ध के मैदान में घोड़े से उतरकर भाग आया तो राजा इसे जीवित न छोड़ेगी। उसने एक मजबूत रस्सी से हजार मारी को घोड़े से बांधना शुरू किया। हजार मारी ने पूछा, ये क्या कर रही हो?
हजारी की पत्नी ने जवाब दिया कि मैं आपको घोड़े के साथ बांध रही हूं। स्वामी, हजारी ने पूछा कि ऐसा के लिए? पत्नी ने जवाब दिया, इसलिए आपको घोड़े से बांध रही हूं कि कहीं आप लड़ाई के लिए उतावली होकर घोड़े से कूद पड़े और पैदल ही न लड़ने लगे। वापस लौटने पर भरे दरबार में जब लोगों ने हजार मारी को घोड़े से बंधा हुआ पाया तो उनका उत्साह और भी बढ़ गया। ऐसा वीर सेनापति दूसरा कौन हो सकता है जिसने घोड़े से न उतरने की मन में ठान ली है। सेना युद्ध के लिए तैयार थी। राजा की आज्ञा पाते ही हजार मारी के नेतृत्व में वे युद्ध भूमि की ओर चल पड़े। शत्रु की सेना को जब मालूम हुआ कि एक बड़ी फौज के साथ हजार मारी मुकाबला करने चल पड़ा है तो उनके योद्धाओं का धैर्य टूट गया। उन्होंने सुना था कि हजार मारी अकेला ही हजारों को मार गिराता है। यह नाम सुनते ही बड़े बड़े योद्धाओं के होश उड़ गए। उन्हें साक्षात अपनी मृत्यु नजर आने लगी। हजार मारी की सेना का उत्साह आसमान को छू रहा था। मैदान में पहुंचते ही वे शत्रु की सेना पर टूट पड़े। दोनों सेनाओं के बीच घमासान युद्ध होते देख हजार मारी ने अपने घोड़े के साथ बांसों के घने जंगल में जा छिपा, किंतु उसकी सेना ने शत्रुओं को दम न लेने दिया। वह शत्रु का मुकाबला करती हुई उसे खदेड़ ले गई और अपने राज्य से निकाल बाहर किया। शत्रु पर विजय पाने के बाद अपने सेनापति की जयकार करते हुए जब सैनिक वापस लौटने लगे तो हजार मारी भी बांसों के जंगल से निकलकर उनके बीच शामिल हुआ। वापस लौटने के बाद नगर में धूमधाम से विजय उत्सव मनाया गया। हजार मारी की वीरता पर राजा प्रसन्न हो बोली, मेरे बहादुर सेनापति, हमें तुम पर गर्व है। तुम्हारी अद्वितीय वीरता के कारण हमें विजय प्राप्त हुई है। इसके पुरस्कार स्वरूप हम तुम्हें एक हजार स्वर्ण मुद्राएं देते हैं। साथ ही हमेशा के लिए तुम्हें प्रधान सेनापति नियुक्त किया जाता है। यह बहुत प्रसन्न हुआ और मन ही मन अपने भाग्य को सराहने लगा। उसके बाद राजा ने पूछा कि बहादुर सेनापति हजार मारी जी, आप हमें यह बताइए कि आप इतना बहादुर भर काम इतनी आसानी से कैसे कर लिया? तब हजार मारी ने बड़े ही गर्व के साथ जवाब देते हुए बोला कि हे राजन, यह जो कुछ भी हुआ है या सब मेरी समझदार और बहादुर पत्नी की वजह से हुआ है। इसमें एक बहुत ही गुप्त कम छिपा हुआ है, जिससे मैं आपको अकेले में राजमहल से बाहर अपने घर जाने के बाद ही बताना चाहूंगा। राजा ने पूछा कि सेनापति हजार में यह बताओ कि तुम यहां वह गुप्त बात क्यों नहीं बता सकते हो? तो उसने कहा, यही तो मेरी सफलता का राज है, जिसे मैं सबके सामने नहीं बता सकता। आपको मेरे साथ महल से बाहर मेरे घर चलना पड़ेगा। तब राजा ने कहा, ठीक है, मैं तुम्हारे साथ राजमहल से बाहर तुम्हारे घर जाने के लिए तैयार हूं। तब राजा और सेनापति दोनों एक साथ राज में है से सेनापति के घर गए।
जब वह घर पहुंचे तो उन्होंने देखा कि सेनापति हजार मेरी की पत्नी अपने घर में बैठी बड़ी बेसब्री से अपने पति की इंतजार कर रही थी। जैसे ही हजार मारी की पत्नी ने सुबह सुबह अपने पति और राजा साहब को अपने घर पर आते देखा, वह तुरंत ही उठी और राजा साहब के सम्मान के लिए उपयुक्त व्यवस्था करने में जुट गई। फिर राजा का बड़े ही सम्मान के साथ स्वागत सत्कार किया और वह खाना तो बना ही चुकी थी। तभी उसने राजा साहब को खाने के लिए भी चौकी सजा दी और राजा साहब को अच्छे से सुबह सुबह खाना खिला दिया। तब फिर हजार मारी बोला, अब तो आपने देखा ही होगा और समझ भी गए होंगे कि मेरी जीत का असली राज्य क्या है। मतलब कि है महाराज, जैसा कि हम सभी को पता है कि जिस घर की महिला सुबह प्रातःकाल ब्रह्ममुहूर्त में उठ जाती है, उसके घर में कभी भी लक्ष्मी की कमी नहीं होती और उसके यहां लक्ष्मी का वास होता है। और वही जिस घर में कोई महिला सुबह सुबह जल्दी खाना बनाती है, उसे घर की तरक्की बिल्कुल पक्की है। क्योंकि राजा साहब और हम सभी लोग यह जानते हैं कि जिस घर में सुबह जल्दी खाना बन जाएगा तो उसे घर की तरक्की इस तरह से होती है जैसे कि यदि सुबह जल्दी खाना बनेगा तो घर के बच्चे जल्दी से स्कूल के लिए भी चले जाएंगे। और यदि कोई व्यक्ति कहीं ऑफिस में काम करता है या फिर किसी को कोई जरूरी काम है तो वह घर से कभी भी खाली पेट नहीं जाएगा। वह कहीं भी खाना खाने के बाद जा सकता है और अपना पूरा काम पूरी लगन और मन से कर सकता है। सुबह सुबह जो भी स्त्री जल्दी खाना बना लेती है उसके घर में तरक्की होना बिल्कुल तय है। हजार बार ही वे फिर जो भी उसके जीवन में अपनी पत्नी के प्रति सहायता की बातें जितनी भी थीं और वह युद्ध में किस प्रकार से जीता था, आया सब राजा साहब को पूरी कहानी बता देता है। तब राजा साहब यह सब जानने के बाद कहते हैं, आपने बिल्कुल सही कहा सेनापति जी, जिस घर की महिला सुबह जल्दी ब्रह्ममुहूर्त में उठकर के सारे घर के कार्य कर लेगी और सुबह जल्दी खाना बना लेगी, उसे घर की तरक्की तो बिल्कुल तय है। उसके बाद राजा साहब ने हजार मारी की पत्नी को ढेर सारी अशर्फियाओं और जवाहरात से सम्मानित किया। तो दर्शक बंधुओं, आपको यह अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा कि किसी भी घर की तरक्की के लिए महिला का योगदान सर्वोपरि होता है। और किसी ने कहा भी है कि किसी भी कामयाब व्यक्ति के पीछे किसी महिला का हाथ जोड़ होता है और घर की महिला यदि चाहे तो घर को स्वर्ग बन सकती है। तो आशा करते हैं यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय माता लक्ष्मी, हर हर महादेव। धन्यवाद देव।